Hello friends, welcome to my channel enjoy gardening. ये देख रहे हैं आप कितना खूबसूरत प्लांट है। इसका नाम है सॉन्ग ऑफ़ इंडिया और इसे बॉटनिकल नेम में बोला जाता है Dracaena reflxa. ये प्लांट बहुत ही खूबसूरत होते हैं, indoor plant की कैटेगरी में शामिल होते हैं। ये Dracaena फैमिली के प्लांट है। Dracaena के बहुत सारी वैरायटीज़ आती हैं। मैंने इसके ऊपर एक कंप्लीट वीडियो भी डाला था कि Dracaena के कौन कौन से प्लांट्स होते हैं। तो अगर आप पूरे प्लांट्स का कंपैरिजन करना चाहते हैं तो वो वीडियो देख सकते हैं, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक मिल लिंक मिल जाएगा। तो देखिए फ्रेंड्स, कितनी खूबसूरत पत्तियों वाला ये प्लांट है। रिबन शेप की इस तरह की पत्तियाँ होती हैं, इसकी वेरीगेटेड लीव्स होती हैं। आप देख सकते हैं बीच में ग्रीन है, आसपास जो है लाइट ग्रीन का कॉम्बिनेशन है और एक प्लेन ग्रीन कलर का Dracaena भी आता है जो है उसकी इसमें ये वेरिएशन नहीं होता है। ये प्लांट नर्सरीज में आमतौर पर मिल जाते हैं और ये जब भी अच्छे लगते हैं जब ये बहुत ज़्यादा घने हों तभी सुंदर लगते हैं। सिंगल सिंगल जो है इसकी ब्रांच होती है वो बहुत ही बेकार सी दिखने लग जाती है। तो इसको कैसे बुशी बना के रखा जाए मैं आपको आगे बताऊंगी वीडियो में। नर्सरी से जब आप इसको लेके आएंगे तो इसको कौन से गमले में कितने साइज़ में लगाना है, आठ से बारह इंच तक का गमला आप ले सकते हैं, इससे बड़ा मत लीजिएगा। मैंने तो प्लास्टिक वाले गमले में लगा रखा है, आप कोई सा भी गमला यूज़ कर सकते हैं इसके लिए। नर्सरी में आपको ये डेढ़ सौ रुपये तक में मिल जाते हैं आराम से। सबसे पहले बात करते हैं अब इसकी लोकेशन की कि आप इसको रखें कहाँ पर। इसको आप बहुत अच्छी वाली ब्राइट लाइट में रख सकते हैं तो ये बहुत अच्छे से ग्रो करता रहेगा और तेज़ी से आप इसकी ग्रोथ चाहते हैं क्योंकि थोड़ा सा स्लो इसकी ग्रोथ होती है, आप चाहते हैं थोड़ा फास्ट इसकी ग्रोथ हो तो आप इसको ऐसी जगह रख सकते हैं जहाँ इसको सुबह सुबह दस बजे तक की सनलाइट मिल जाए, हल्की वाली। ज़्यादा तेज़ सनलाइट में इसकी पत्तियां बर्न होकर के गिरना शुरू हो जाती हैं। थोड़ी सी अगर आप इसको सनलाइट देंगे जैसा मैंने बताया सुबह की, तो ये बहुत अच्छी सी इसकी ग्रोथ होगी, इसका वेरिएशन भी अच्छा निखर के आएगा। लेकिन मेरा जो आप प्लांट देख रहे हैं इसे मैंने कभी भी सनलाइट में नहीं रखा है, ये केवल हमेशा ब्राइट लाइट में ही रहता है और ये लगभग मेरा तीन साल पुराना प्लांट है। आप देख सकते हैं कितना घना घना है ये, कितना बुशी हो रहा है, कितनी सारी इसमें नीचे से ब्रांचेस निकल रही हैं। मैंने इसमें एक साथ दो प्लांट लगाए थे, तो आप भी ऐसा ही कीजिए, जब आप नर्सरी से लाएं तो कम से कम एक साथ दो प्लांट ज़रूर लगाइए। सिंगल ब्रांच इसकी बहुत ही बेकार लगती है देखने में, सुंदर नहीं लगती है। दो ब्रांच मैंने लगाई थी, उसके बाद आप देखिए मल्टीप्लाई होकर के कितनी सारी ब्रांचेस हो गई हैं इसकी। तो ये नीचे से क्या है, अपने आप ही Dracaena के जो प्लांट है नीचे से ब्रांचेस, नीचे से स्टेम इसके निकलते रहते हैं और ये अपने आप पप्स निकालता रहता है, मल्टीप्लाई होता रहता है। उस कंडीशन में आप चाहें तो उन पप्स को निकाल करके अलग गमले में भी लगा सकते हैं, propagation अगर आपको करना हो, पर मेरे हिसाब से तो आपको ऐसे नहीं करना चाहिए, तो ज़्यादा अच्छा रहेगा कि इसी में ही लगे रहने दें, तो ज़्यादा अच्छे से बुशी रहता है। ये देखिए इस तरह से नीचे की लीव्स जो है ना इसकी ब्राउन होती रहती है, तो ये नॉर्मल प्रोसीजर है, आपको चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। Dracaena प्लांट की सबसे बुरी आदत यही होती है कि इसकी नीचे की पत्तियां हटती रहती हैं। चलिए अब बात करते हैं इसकी मिट्टी कैसे तैयार करें। बहुत ही सिंपल मिट्टी बनानी है, कोई खास नहीं है। एक हिस्सा गार्डन सॉइल ले लीजिए आप, एक हिस्सा गोबर की खाद या Vermi compost मिला लीजिए इसके अंदर, और साथ ही एक हिस्सा आप बजरी रिवर सैंड अगर है आपके पास तो वो ले लीजिए। बस तीनों को मिक्स करके चाहे तो आप एक चम्मच इसमें साफ फंजीसाइड वगैरह कुछ मिला सकते हैं, क्योंकि इसमें जो है कभी-कभी ऐसे फंगस अटैक कर सकती है। अब इस प्लांट को आपको मेरे प्लांट की तरह अगर बुशी बनाना है तो आपको करना क्या है कि जब ये प्लांट लेगी लेगी सा हो जाए और इसकी ब्रांचेस काफ़ी बड़ी बड़ी हो जाएं, गिरने जैसी हो जाएं, ढीली ढीली, तो आप ऊपर का इतना हिस्सा काट दीजिए और उसकी आप कटिंग लगा दीजिए इसी मिट्टी के अंदर, जिस गमले में से आपने ये कटिंग निकाली इसी में नीचे लगा दीजिए, तो वो नीचे से नई ब्रांच आ जाएगी, आपका प्लांट घना घना हो जाएगा। लेकिन कोशिश कीजिए कि इस तरह की ट्रिमिंग वगैरह कटिंग आपको करनी है तो बारिश के सीजन में करें। propagation अगर आपको इसका करना है तो ऊपर की इस तरह से पाँच छः इंच की टिप काट दीजिए इसकी। ये प्रूनिंग का भी हिस्सा है, जैसे आप प्रून कर रहे हैं तो उसको भी आप propagate कर सकते हैं। देखिए नीचे के पत्ते हटा दीजिए और इसमें नीचे थोड़ा सा साफ फंजीसाइड लगा दीजिए ताकि कोई फंगल अटैक ना करे। अब केवल Coco peat या Vermi compost मिला के और इसमें कटिंग लगा दीजिए। अब मैं दिखाती हूँ फ्रेंड्स, मैंने ये कटिंग से ग्रो किया था, इसका वीडियो मैंने अपलोड किया था, तो इस बहाने मैं आपको अपडेट भी दे देती हूँ कि मेरी कटिंग की क्या हालत है। मैंने बहुत दिनों से इसको चेक भी नहीं किया है, मैं भूल भी गई थी, तो अब आपके सामने मैं इसको दिखाती हूँ। और ये बहुत जम गया है अच्छे से, इसका मतलब काफ़ी बढ़िया से इसमें रूट्स डेवलप हो गई हैं, निकल नहीं रहा है इतनी आसानी से। तो ये देखिए कितना जम रहा है, ये देखिए बहुत ज़्यादा अच्छे से जम गया है, मुझे खींच के निकालना पड़ा है। ये देखिए कितनी अच्छे से रूट्स इसकी डेवलप हो गई हैं। ये कटिंग से बहुत अच्छे से ग्रो हो जाता है, लेकिन ऊपर की टिप आपको काट करके निकालनी है। ये देखिए कितनी अच्छी लग रही है इसकी। तो ये इजीली propagate कर सकते हैं आप, इसके कई सारे प्लांट बना सकते हैं। चलिए अपडेट देने की बात हो ही रही है तो मैं आपको लगे हाथ ये भी बता देती हूँ। ये मैंने देखिए गुलदाउदी की कटिंग्स लगाई थी और ये मैंने अभी महीने भर पहले ये छोटा सा एक वीडियो रिकॉर्ड किया था कि ये कटिंग्स बहुत अच्छी है, कुछ थोड़ी बहुत ख़राब हो चुके हो गई है, नॉर्मल प्रोसीजर है, सारी कटिंग्स ही नहीं लगती हैं। तो ये मैंने गुलदाउदी की कटिंग्स लगाई थी। अब सीज़न आ गया है कि इन कटिंग्स को मैं निकाल करके और दूसरे गमले में शिफ्ट करने वाली हूँ। चलिए बात कर लेते हैं अब इसमें पानी आपको किस हिसाब से देना है। पानी आप इसमें ध्यान से दीजिए क्योंकि इसमें अक्सर फंगल इन्फेक्शन होता है। अगर ये बिना वजह अपनी पत्तियाँ नीचे गिरा रहा है, इसका मतलब है कि आप इसमें ओवर वाटरिंग कर रहे हैं, क्योंकि पत्तियाँ पीली होकर के नीचे गिरने लग जाती हैं। तो आपको पानी बहुत सोच समझ के देना है। देखिए ये मेरा एंजॉय पोथोस मैंने कैसे मटकी में इसको लगा रखा है, कितना प्यारा लग रहा है ना ये। बहुत ही खूबसूरत प्लांट है, मेरा फेवरेट प्लांट है ये एंजॉय पोथोस। मैंने हैंगिंग बास्केट में भी लगा रखा है ये पौधा। चलिए वापस अपने टॉपिक पे आते हैं कि आपको मिट्टी छू के देखनी है। अगर नमी है मिट्टी में तो आप पानी मत दीजिए, ठंडा हमेशा नमी बना के रखना है। पानी इतना नहीं होना चाहिए कि मिट्टी इतनी गीली रहे कि रूट रॉट होने के चांसेस हो जाएं, क्योंकि पेस्ट की अगर मैं बात करूं तो इसमें कोई पेस्ट वगैरह अटैक नहीं करते। इसमें प्रॉब्लम होती है तो सिर्फ फंगल अटैक की होती है। तो अगर ऐसा हो भी जाता है तो आप ट्राइकोडर्मा है, साफ फंजीसाइड है, दोनों में से कोई सा भी फंजीसाइड एक चम्मच लेके मिट्टी में छिड़क दीजिए या पानी में डिज़ोल्व करके और मिट्टी में डाल दीजिए वो पानी।
वो ज़्यादा जल्दी असर करेगा। इस पौधे को हल्की सी गर्माइश अच्छी लगती है, हल्की सी नमी अच्छी लगती है, तो ये बहुत ही अच्छे से ग्रो करता रहता है। कितनी ब्राइट लीव्स हैं आप इसकी देखिए। मैंने जबकि इसको बिल्कुल भी धूप में नहीं रख रखा है, मैं इसको हमेशा ऐसी जगह रखती हूँ, बस केवल इसको बहुत अच्छा सा उजाला मिलता रहता है और ये बहुत ही अच्छे से ग्रो कर रहा है। हाँ, बस ये ज़रूर है कि मैंने जहाँ इनको रख रखा है वहाँ इनको बहुत अच्छी हवा मिलती है। आप देख सकते हैं कितनी अच्छी हवा चल रही है। इतनी हवादार जगह में अगर प्लांट आपका रखा हुआ है तो केवल ब्राइट लाइट में भी बहुत अच्छे से ग्रो करता रहता है। और यहाँ पे बारिश भी बहुत ही अच्छी आती है तो कितना चमक रही है इसकी पत्तियाँ। देखिए मेरे दो कितने क्यूट से रैबिट प्लांटर है, उसमें मैंने बिरकिन और सिंगोनियम लगा रखा है और इन सभी को मैंने देखिए प्लांट स्टैंड पर रखा हुआ है, जिससे बालकनी इतनी सुंदर लगती है ना। इस तरह से अरेंज करके रखो आप गमले तो बहुत ही प्यारा लगता है, लुक बहुत अच्छा आता है और साफ़ सफाई भी बहुत आसान होती है। दोनों तरफ मैंने इस तरह के ये प्लांटर लगा रखे हैं। मैंने कुछ ही दिनों पहले भी इनका वीडियो भी डाला था। देखिए सामने भी मैंने इसी तरह से वर्टिकल वाला प्लांटर है, इसका वीडियो मैंने अपलोड किया था, आपने नहीं देखा हो तो ज़रूर देखिएगा, बहुत ही सुंदर प्लांटर है ये। तो फ्रेंड्स मैंने आपको पूरी जानकारी दी है इस प्लांट के ऊपर, ये ज़रूर लेके आइएगा। Dracaena reflxa, बहुत ही खूबसूरत इसकी पत्तियां हैं, घर में ग्रीनरी ऐड करता है ये प्लांट। वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को। फिर मिलूंगी, तब तक के लिए बाय।